नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ पारिजात। Radio Info में एक खबर बड़े काम की, बड़ी रोचक है। किस तरह से बनी AK-47, कैसे नाम पड़ा इसका AK-47। ये एक खतरनाक मशीन गन है, लेकिन इसको जिस तरह से बनाया गया उसकी स्टोरी बड़ी दिलचस्प है। AK-47 की पूरी स्टोरी जानने के लिए आप इतना समझ लीजिए कि ये एक ऐसी मशीन गन है जिसमें कई टेक्नोलॉजी मिली हुई है। इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया है, ऐसे बनाया गया है कि गर्म से गर्म जगह पर और ठंडी से ठंडी जगह पर यह ढंग से काम कर सकती है। इसको बनाने वाले का नाम है मिखाइल कलाश्निकोव। ये रूसी सोल्जर थे। इनका कहना था कि बंदूक को जब भी हम चलाते हैं तो हमको उसे बार-बार लोड करना पड़ता है, खींचना पड़ता है। एक गोली चलती है फिर हम खींचते हैं, फिर एक गोली चलती है। ये क्यों? हम क्यों ना ऐसी कोई मशीन गन बनाएं जिसमें हमें बार-बार ऐसा ना करना पड़े, एक बार हम खींचे उसके बाद गोलियां अपने आप चलती रहें। तब उन्होंने ऑटोमेटिक मशीन गन बनाने के लिए अपना काम प्रारंभ किया। AK-47 बनाते समय मिखाइल कलाश्निकोव के बारे में ये बताना ज़रूरी है कि बेसिकली शुरू से तो वो एक कवि थे, बाद में सेना में शामिल हुए। जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि। पहले वो थे कवि, बाद में बन गए सोल्जर। और उन मज़े के बाद कवि भी कैसे थे, उनकी कविताओं की छः किताबें छप चुकी हैं। 19 साल की उम्र में सेना में आ गए, सोल्जर बन गए। 1941 के वर्ल्ड वार में, सेकेंड वर्ल्ड वार में, जब हिटलर का अटैक हुआ रशिया पर, यानी सोवियत संघ पर, उस समय मिखाइल कलाश्निकोव जंग लड़ रहे थे रूस की तरफ से। जिस टैंक को वो चला रहे थे उस टैंक में भी आग लग गई। इस आग लगने से वो बुरी तरह घायल भी हो गए, लेकिन कमाल की बात है वो सोल्जर दिल से भी थे, कभी होके भी दिल से सोल्जर थे। वो ठीक हो गए, ठीक हो गए। तब उन्होंने कहा कि अब कुछ खास करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि अब मैं ऐसी बनाता हूँ मशीन गन जिसको बार बार हमें लोड करने की ज़रूरत ना पड़े। तब उन्होंने AK-47 बनाने का काम शुरू किया। तो ए के में उन्होंने ए रखा ऑटोमेटिक और के रखा कलाश्निकोव, मिखाइल कलाश्निकोव उनका नाम था। और 28 साल की उम्र में उन्होंने तैयार कर दी थी AK-47 automatic machine gun. और ये जो साल था ना जब इन्होंने इसको बनाया था, वो साल था 1947। इसलिए वो 47 उन्होंने ले automatic Kalashnikov dash forty seven, A K forty seven नाम से फिर ये दुनिया में विश्वविख्यात हो गई। इसमें बहुत कुछ कई तरह के तकनीकी मिली हुई है, पर इसमें ख़ास बात यह है कि बहुत गर्म से गर्म इलाके में भी आप इसको चला सकते हैं और ठंडे से ठंडे इलाके में भी चलती है। इसके अंदर कचरा भी आ जाता है तो भी ये चलती रहती है, अपने काम करती थी। बाकी कई ऑटोमेटिक मशीन गनों में ये समस्या है कि कचरा आ जाता है तो रुक जाती है, फंस जाती है। लेकिन ये इस मामले में बड़ी अच्छी है। इसकी जो उम्र है बताई जा रही है कि AK-47 बीस से चालीस साल तक काम करती रहती है, यानी कि ऑफ कोर्स इसका मेंटेनेंस तो बड़ा ज़रूरी है, लेकिन फिर भी जो एवरेज है उसका वो बीस साल से चालीस साल की इसकी एज बताई गई है। इसमें ख़ास बात और भी है कि इसके निशाना लगाना ज़्यादा आसान है, सटीक निशाना लग जाता है, क्योंकि इसमें आगे और पीछे गेज दिए गए निशान लगाना निशाना लगाने के लिए आसान करने वाले छोटे-छोटे लेंस लगाए गए हैं, जिसको देख करके सही निशाना लगाना आसान हो जाता है। इस तरह से फेमस हो गई सारी दुनिया में AK-47। और ये महाराज यानी कि क्लाशनिकोव, मिखाइल क्लाशनिकोव जी सेना से रिटायर हो गए, तब उन्होंने टेक्निकल साइंस में डॉक्टरी की उपाधि ले ली। यानी कि देखिए कमाल का बंदा था, लगातार कुछ ना कुछ करता रहा, करते रहना चाहता था। और जब डॉक्टर बन गए तो 16 से ज़्यादा एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में पढ़ाने लग गए जा कर के। मिखाइल क्लाशनिकोव से एक बार पूछा गया कि आपने तो ऐसा हथियार बनाया कि कई हज़ार लोग उसमें मरते हैं, कैसे सो पाते हो आप? उन्होंने कहा मैं तो बड़े मज़े में सोता हूँ। उन्होंने मतलब ये कहा कि भाई मैंने अपना काम किया है, बाकी अब उसका इस्तेमाल किस तरह से हो रहा है ये उनको देखना है। और अब मैं आपको बता दूं, अब हमारे बीच में मिखाइल का क्लाशनिकोव दुनिया में नहीं है। चौरानवे साल की उम्र में उनकी डेथ हो गई थी, और वो भी आज से नौ साल पहले 2013 में। लेकिन AK-47 अमर हो गई जो बनाई थी मिखाइल क्लाशनिकोव ने। चलते हैं, फिर मिलेंगे आपसे Radio Info में कोई अगली खबर लेकर जो दिलचस्प भी होगी और आपकी जानकारी को भी बढ़ाएगी। तब तक करते रहिए काम, सुनते रहिए Radio Hindustan, और हाँ, पानी बचाइए, सबको सिखाइए, पेड़ लगाइए, सबको सिखाइए। नमस्कार।